हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं वेद और स्वागत है आपका आपके YouTube channel tech news prime में। तो फ्रेंड्स, coronavirus इंडिया में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। ऐसे में हमारी गवर्नमेंट नए नए स्टेप उठा रही है इस coronavirus को कंट्रोल में लाने के लिए। इन्हीं स्टेप में से एक है Aarogya setu app. जी हाँ, Aarogya setu app से आप जान पाएंगे कि आपके आसपास कोई कोरोना का पेशेंट है या नहीं। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कि कैसे ये ऐप इस्तेमाल की जाती है और इस ऐप से आप क्या-क्या बेनिफिट ले सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो में मेरे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए आपको जाना होगा Google Play Store पे। वहाँ से डाउनलोड करें ये ऐप जिसका नाम है Aarogya Setu app. After opening the app आपको लैंग्वेज चूज़ का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से आप अपने हिसाब से अपनी लैंग्वेज को चूज़ कर सकते हैं। लैंग्वेज चूज़ करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। आफ्टर दैट आपको इनिशियल पेजेस में ऐप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि क्या आप अलर्ट रहना चाहेंगे किसी भी coronavirus पेशेंट से जो कि आपके आसपास है। यहाँ आपको पता है कि अगर आप coronavirus positive पेशेंट से अलर्ट रहना चाहते हैं तो सबसे पहले इस ऐप को इंस्टॉल करें। उसके बाद अपना Bluetooth और location ऑन रखें, जिससे कि आपकी location और सस्पेक्ट की location को ट्रैक कर पाए। तो जैसे ही आप लास्ट पेज में आएंगे आपको रजिस्टर नाउ का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करना होगा ये ऐप को यूज़ करने के लिए। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते ही ये पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको बताया गया है कि ये ऐप यूज़ करने के लिए आपको डिवाइस location ऑन करना होगा ऑलवेज पे, Bluetooth अपना ऑन करना होगा and the third one is data sharing. जो भी आप डाटा इसमें फीड करेंगे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से शेयर होगा। Now click on I agree. Click करते ही आपको डिवाइस location ऑन करने के लिए परमिशन मांगेगा, यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। फिर से आपको ओके पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको Bluetooth ऑन करने के लिए परमिशन मांगी जाएगी, अलाउ पे क्लिक करें। अब आपको अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। अपना मोबाइल नंबर टाइप करें। मोबाइल नंबर टाइप करते ही सबमिट पे क्लिक करें। इसके बाद जो भी नंबर आपने टाइप किया है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। ओटीपी टाइप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करें। आफ्टर दैट ये पेज ओपन होगा जहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी होंगी। फ्रेंड्स, ये स्टेप आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इसी के बेसिस पे ये ऐप आपका एक ग्राफ तैयार करती है और आपकी हेल्प करती है coronavirus सस्पेक्ट को ट्रैक करने में। तो फर्स्ट आपको अपना जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपना फुल नेम टाइप करें, देन अपनी एज टाइप करें। आफ्टर दैट आपको अपना प्रोफेशन यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। आपका जो भी प्रोफेशन है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। स्टूडेंट हैं या अनएम्प्लॉयड पर्सन है तो नन ऑफ द अबाव पे क्लिक करें। देन आपको बताना है कि क्या आपने पिछले एक महीने में किसी दूसरी कंट्री में ट्रैवल किया है या नहीं। अगर किया है तो उन कंट्रीज़ का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लें, अगर नहीं किया तो नन पे क्लिक करें। इस पॉइंट में पूछ रहा है कि क्या आप ज़रूरत पड़ने पर हेल्प के लिए आगे आओगे या नहीं। मैं यहाँ पे राइट टिक कर देता हूँ।
सब कुछ फिल करने के बाद सबमिट पे क्लिक करें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है you are safe, low risk of coronavirus infection. मतलब मेरे आसपास coronavirus इन्फेक्शन का खतरा बहुत ही कम है और फिलहाल मैं सेफ हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये ऐप वर्क कैसे करती है। तो ये ऐप वर्क करती है आपके सेल्फ असेसमेंट डाटा से। जी हाँ, जो भी डाटा आपने इस ऐप को प्रोवाइड करवाया है उसी के हिसाब से ये आपका एक ग्राफ बनाती है, जिससे ये पता लगता है कि आपको coronavirus इन्फेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ कितनी परसेंट हैं। ऐसे में वो पर्सन जिसकी पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हैं coronavirus इन्फेक्शन होने की, अगर आपके कांटेक्ट में आता है तो ये ऐप आपको अलर्ट कर देती है। ऐसे में आपको अपना Bluetooth और अपनी लोकेशन ऑलवेज ऑन रखनी है ताकि ये ऐप कंटिन्यूसली वर्क कर सके। इसके अलावा आपको इस ऐप में और भी काफ़ी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि COVID-19 हेल्प सेंटर्स। यहाँ पे आपको हर स्टेट के हेल्पलाइन नंबर देखने को मिलेंगे, जहाँ आप कॉल करके coronavirus से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे सेल्फ असेसमेंट टेस्ट भी दिया जाता है। अगर आपको कोई भी हेल्थ इश्यू है तो आप यहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन देके ये पता लगा सकते हैं कि आपको coronavirus इन्फेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ कितने परसेंट है। इसके अलावा आपको नीचे और भी ऑप्शंस मिलते हैं। फर्स्ट है लर्न मोर अबाउट COVID-19। यहाँ पे क्लिक करके आप coronavirus या फिर COVID-19 के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। सेकंड, COVID-19 डूज और डोंट्स। इस पे क्लिक करने के बाद आपको एक फ़ाइल डाउनलोड करनी होगी जो कि कुछ दो एम बी की होगी, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आप coronavirus से बचने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और अगर आपको coronavirus हो गया है तो आपको क्या करना चाहिए। तीसरे पॉइंट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको यही बताया गया है कि आप coronavirus से बचने के लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम इस ऐप को अच्छे से यूज़ करते हैं तो ये ऐप हमारी काफ़ी हेल्प कर सकती है coronavirus से फाइट करने में। आपको जो भी अलर्ट्स इस ऐप के थ्रू मिलेंगे वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपको पता चलता रहेगा कि आप सेफ हैं या नहीं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि aarogya setu app को कैसे इस्तेमाल करते हैं और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए राम राम।
Subscribe the channel and press the bell icon for the latest updates.